जय हिंद प्यारे साथियों, कैसे हो आप सब? बिल्कुल मस्त होंगे। U Victor Gyan YouTube channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बहुत ही डिटेल से और बहुत ही सिस्टमेटिक तरीके से डिस्कस करने वाले हैं एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पर, और ये टॉपिक जुड़ा हुआ है झारखंड हाई कोर्ट से जो असिस्टेंट की वैकेंसी निकली हुई है उससे संबंधित। झारखंड में हाई कोर्ट असिस्टेंट की वैकेंसियां निकली हुई हैं फिलहाल में। आप लोगों ने फॉर्म अप्लाई कर दिया होगा या अप्लाई करने की सोच रहे होंगे, लेकिन आपके दिमाग में इस हाई कोर्ट की असिस्टेंट की भर्ती को लेकर अलग-अलग तरीके के क्वेश्चन चल रहे होंगे। आपके दिमाग में चल रहा होगा कि जब हम झारखंड हाई कोर्ट में असिस्टेंट बन जाएंगे तो हमें काम क्या करना होगा, हमारा Job Profile क्या रहेगा, हमारा Job Location क्या रहेगा, हमारा Pramotion किस तरीके से होगा, ठीक है। साथ ही साथ हमें यहाँ पर पहले महीने में सैलरी कितनी मिलेगी। इस तरीके से आपके दिमाग में अलग-अलग क्वेश्चन चल रहे होंगे। आज के इस वीडियो में मैं आपको आपके हर एक क्वेश्चन का बिल्कुल ऑथेंटिक तरीके से जवाब देने वाला हूँ। वीडियो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है, बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेटिव होने वाला है, इसलिए इस वीडियो को आपको बिना स्किप किए लास्ट तक जरूर देखना है। अभी तक भी वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ एक बार वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो, और हाँ, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ एक बार चैनल को जरूर सब्सक्राइब करो। तो अब हम शुरू करते हैं अपने इस वीडियो की। देखो, यहाँ पर मैं सबसे पहले आपको समझाने की कोशिश करता हूँ इनकी Job Location के बारे में कि Job Location क्या रहने वाली है। ठीक है भाई लोगों, देखो आप हाई कोर्ट में असिस्टेंट बनेंगे, जो आपकी पोस्टिंग है ना वो ऑलवेज कहाँ पर रहेगी, झारखंड के हाई कोर्ट में ही रहेगी। ठीक है, ऐसे नहीं कि आपको किसी छोटे जो न्यायालय है वहां पर भेज दिया गया, ऐसा नहीं होगा। आपकी ऑलवेज पोस्टिंग कहाँ पर रहेगी, झारखंड के हाई कोर्ट में रहेगी। आप जिस दिन झारखंड के हाई कोर्ट में ज्वाइनिंग लोगे, रिटायरमेंट भी आप यहीं से ही लेकर आओगे। ठीक है, ऑलवेज आपकी पोस्टिंग यहीं पर रहने वाली है हाई कोर्ट में। तो एक यहाँ पर सबसे प्लस पॉइंट है कि यहाँ पर आपके मन में ट्रांसफर का डर नहीं रहने वाला। ठीक है, बाकी की जो जॉब है वहां पर एक ट्रांसफर बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, कभी कहाँ ट्रांसफर हो रहा है, कभी कहीं ट्रांसफर हो रहा है, कभी कहीं ट्रांसफर हो रहा है, लेकिन यहाँ पर ट्रांसफर का कोई सिस्टम नहीं, ऑलवेज आपकी हाई कोर्ट में पोस्टिंग रहने वाली है। ठीक है, तो ये Job Location आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गई होगी। अब हम एक बार यहाँ पर Pramotion को समझते हैं कि यहाँ पर आपका Pramotion किस तरीके से होने वाला है। देखो, सबसे पहले आपकी पोस्टिंग होगी यहाँ पर एज ए असिस्टेंट।
ठीक है, सबसे पहली पोस्टिंग होगी आपकी यहाँ पर एज ए असिस्टेंट। कुछ टाइम बाद में आपका यहाँ पर Pramotion हो जाएगा सीनियर असिस्टेंट या असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर के तौर पर, और उसके बाद में आपका यहाँ पर Pramotion हो जाएगा सेक्शन ऑफिसर के तौर पर। ठीक है, तो यहाँ पर आप असिस्टेंट के पद से पोस्टिंग लेंगे और जो आपका रिटायरमेंट है वो कम से कम सेक्शन ऑफिसर से होकर आएगा, जो कि एक बहुत ही गजब की पोस्ट होती है, एक बहुत ही शानदार वाली पोस्ट होती है। ठीक है, तो यहाँ पर कुछ इस तरीके से आपका ये Pramotion रहने वाले हैं। ध्यान रखना, जब आप सेक्शन ऑफिसर बन जाएंगे हाई कोर्ट में तो आपको वहां पर एक अलग से गवर्नमेंट गाड़ी दे दी जाएगी और भी बहुत सारी ढेर सारी आपको गवर्नमेंट के द्वारा सुविधाएं दी जाएंगी। जब आप एज ए असिस्टेंट रहोगे उस दौरान आपको ट्रांसपोर्ट का अलाउंस मिलेगा, गवर्नमेंट के द्वारा कोई व्हीकल नहीं दिया जाएगा आपको। लेकिन जब आप सेशन ऑफिसर बन जाएंगे तो आपको गवर्नमेंट व्हीकल भी मिलेगा, गवर्नमेंट ड्राइवर भी मिलेगा और उसके अलावा ढेर सारी सुविधाएं मिलेंगी। ठीक है, तो आपका जो फ्यूचर है वो बहुत ही ब्राइट रहने वाला है, बहुत ही शानदार रहने वाला है। अब देखो आपका एज ए असिस्टेंट क्या-क्या काम रहेगा। भाई कोर्ट में जितनी भी फाइलें हैं, क्योंकि रेगुलर फाइलें आएंगी, जब भी अदालत लगेगी, जब भी कोर्ट लगेगा, सुनवाई होगी, तो हर रोज हर एक केस की एक नई फाइल बनेगी। ठीक है, तो आपका काम क्या रहेगा, उन फाइलों को सुरक्षित रखने का काम। ठीक है, अब उन फाइलों को सुरक्षित रखने का काम आपको खुद को नहीं करना पड़ेगा, आपके नीचे एलडीसी वगैरह होंगे, वो आप के अकॉर्डिंग काम करेंगे। आप उनको दिशा निर्देशित करेंगे एलडीसीओ को कि भाई आप इस तरीके से काम को करो, इन फाइलों को यहाँ पर रखो, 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 तो वो आपके आदेशानुसार या निर्देशानुसार काम करेंगे। ठीक है, इसके अलावा फाइलों से रिलेटेड जो भी गलतियां हैं उन सभी त्रुटियों को आप मुक्त करेंगे। ठीक है, प्रतिदिन जमा किए गए वाउचरों के साथ खाता बही में प्रविष्टियों को क्रॉस सत्यापित करोगे। आप क्रॉस मैचिंग भी करोगे, जो रेगुलर की फाइल आ रही है और जो खाता बुक है उनमें आप क्रॉस चेक करेंगे कि ये क्या ये फाइल इसी कैंडिडेट की है और ये कहाँ पर रखी हुई है, किस तरीके से है। ठीक है, उच्च न्यायालय में आने वाले पत्र या ईमेल का उत्तर वरिष्ठ जनों से इनपुट प्राप्त कर लेंगे। ठीक है, इसके अलावा हाई कोर्ट में जितने भी मेल आ रहे हैं, जितने भी पत्र आ रहे हैं, उनका आपको फीडबैक देना होगा। ठीक है, अब वो फीडबैक आप खुद नहीं दोगे। जैसे सपोज that कोई मेल आया सेशन ऑफिसर से रिलेटेड, आप उस मेल को पढ़ोगे। ठीक है, फिर आपको लगेगा कि ये मेल किसके लिए आया है, जज के लिए आया है या फिर सेशन ऑफिसर के लिए आया है या फिर एएसओ के लिए आया है, असिस्टेंट सेशन ऑफिसर के लिए आया है। तो सपोज that वो मेल सेशन ऑफिसर का था, तो उस मेल को आप सेशन ऑफिसर के पास जाओगे, उनको बताओगे कि सर ये मेल आया है यहाँ से और ये क्वेश्चन है उसमें, फिर वो बताएंगे कि भाई इस क्वेश्चन का ये आंसर लिखकर भेज दे।
ठीक है, वो आंसर बता देंगे, फिर उसको आप टाइप करके आंसर भेजोगे कि भाई इस मेल का ये है। सपोज that कोई लेटर आया, वो लेटर एएसओ से रिलेटेड है, ठीक है, आप उस लेटर को एएसओ साहब तक पहुंचाओगे, एएसओ साहब उसको पढ़ेंगे, जो फीडबैक देना होगा उस फीडबैक को देंगे और फिर उसको वाप-, वापस डिलीवर करोगे, ठीक है। उसके लिए आपको अलग से वहां पर पूरी टीम मिलेगी, ठीक है। इसके अलावा एक सही एक सूची बनाए रखें और सुनिश्चित करें कि कार्यालय की सभी आपूर्तियां उपलब्ध हैं और कुछ भी पीछे नहीं छोड़ा गया है, ठीक है। आप ये अलग से लिस्ट बनाकर रखोगे कि भाई जो भी काम होना था बिल्कुल time to time according to time हो रहा है, कोई चीज़ें पीछे नहीं छूट रही है, सब कुछ बिल्कुल सिस्टमेटिक तरीके से चल रहा है, ठीक है। तो वहां पर आप बहुत ज़्यादा Work load नहीं रहने वाला, बिल्कुल कम काम रहेगा, बहुत ही बेहतरीन तरीके की आपकी जॉब है। हाई कोर्ट में आप काम करोगे तो प्यारे साथियों वैसे बहुत गजब तरीके का आपको समाज में रेपुटेशन मिलने वाला है। अब हम डिस्कस करते हैं कि यदि आप झारखंड हाई कोर्ट में असिस्टेंट बन जाते हैं तो आपकी पहले महीने की सैलरी कितनी रहेगी। भाई लोग आपका ग्रेड पे रहेगा स्टार्टिंग में छियालीस सौ रुपये, छियालीस सौ ग्रेड पे की जॉब है। पे बैंड टू रहेगा, पे स्केल तिरानवे सौ रुपये से लेकर चौंतीस हज़ार आठ सौ तक रहेगा। और आपका जो बेसिक पे है इसकी शुरुआत होगी चौवालीस हज़ार नौ सौ रुपये से लेकर जो कि एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ रुपये तक रहने वाली है। अब हम इनकी सैलरी के बारे में डिस्कस करते हैं कि पहले महीने की सैलरी कितनी बनेगी, किस तरीके से बनेगी। भाई लोगों यदि आप असिस्टेंट बनेंगे तो आपकी पहले महीने का जो बेसिक पे है वो रहने वाला है चौवालीस हजार नौ सौ रुपये, ठीक है। उसके बाद हम डीए डीएनएस अलाउंस की बात करें, महंगाई भत्ते की बात करें जो फिलहाल में छियालीस परसेंट है। छियालीस परसेंट के अकॉर्डिंग यदि मैं कैलकुलेट करता हूं तो आपका डीए बनता है बीस हजार छह सौ पचास रुपये। उसके बाद एचआरए, देखो एचआरए के मामले में झारखंड को तीन कैटेगरी में डिवाइड किया गया, नौ परसेंट, अट्ठारह परसेंट और सॉरी आठ परसेंट, सोलह परसेंट और चौबीस परसेंट। आपको यहाँ पर चौबीस परसेंट के अकॉर्डिंग एचआरए मिलेगा तो दस हजार सात सौ छत्तीस रुपये आपका एचआरए हो गया। ट्रांसपोर्ट अलाउंस के अलाउंस के आपको पाँच हज़ार एक सौ बारह रुपये मिलेंगे, डी ऑन टी ए के आपको तेईस सौ इक्यावन रुपये मिलेंगे और मेडिकल अलाउंस के तौर पर आपको एक हज़ार रुपये मिलेंगे। टोटल इस तरीके से आपकी पहली ग्रोस सैलरी तैयार होगी। जीपीएफ के तौर पर आपके दो हज़ार छह सौ चौरानवे रुपये कट जाएंगे, प्रोफेशनल टैक्स के तौर पर आपके एक सौ पचास रुपये कट जाएंगे, जीएलआई के तौर पर आपके तीस रुपये कटेंगे। ये एक अलग से अलाउंस है जो हाई कोर्ट एलडीसी के ही, सॉरी हाई कोर्ट असिस्टेंट के ही लगता है, ठीक है। तो टोटली कटौती हो जाती है मेरे प्यारे साथियों दो हज़ार आठ सौ अठहत्तर रुपये की। अब सबसे मेन टॉपिक आता है नेट सैलरी, जो पहले महीने में आपके अकाउंट में ट्रांसफर की जाएगी। अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट है कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो और आपके जितने भी दोस्त हैं उन सभी के साथ एक बार जरूर शेयर करो। तो यदि आप झारखंड हाई कोर्ट में असिस्टेंट बनते हैं तो आपकी पहले महीने की ग्रोस सैलरी बनेगी चौरासी हजार सात सौ।
नवासी रुपए और आपकी पहले महीने की नेट सैलरी बनेगी इक्यासी हजार नौ सौ पंद्रह रुपए, जो कि बहुत ही गजब का अमाउंट है, बहुत ही शानदार वाला अमाउंट है। वीडियो बहुत अच्छा लगा हो तो प्लीज एक बार वीडियो को लाइक करो, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करो और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करो। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को देखने के लिए। Thanks bye मेरे प्यारे साथियों।